ईगल और तीर। एक बाज हवा में उड़ रहा था कि तभी अचानक उसे फुसफुसाहट सुनाई दी। एक तीर से और खुद को घायल महसूस किया। धीरे धीरे वह फड़फड़ाता हुआ नीचे पृथ्वी पर आ गिरा और उसका जीवन रक्त उसमें बहने लगा। जिस तीर से उसे छेदा गया था, उसे नीचे देखते हुए यह पाया गया कि तीर के शाफ्ट को उसके ही पंखों में से एक के साथ पंख लगाया गया था। काश यह रोया के रूप में यह मर गया। हम अक्सर अपने दुश्मनों को अपने विनाश का साधन देते हैं। कहानी का शिक्षण है। हम अक्सर अपने दुश्मनों को अपने विनाश का साधन देते हैं।